आज हम बनाएंगे बिना तेल का ब्रेड का बहुत ही झटपट बनने वाला nasta. इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन वाइट वाली ब्रेड ली हैं, आप ब्राउन वाली ब्रेड भी ले सकते हैं। और इन सभी ब्रेड्स को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ करके ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। आप छोटे बड़े कैसे भी टुकड़े कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हमने इनकी किनारी को अलग नहीं किया है, आप अगर चाहें तो इसको कर सकते हैं, वैसे कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप सूजी और साथ में इसमें हम डालेंगे आधा कप दही, यानी कि जितनी क्वांटिटी में हमने सूजी ऐड की है उतनी ही हमें दही ऐड करनी है। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे अदरक और एक हरी मिर्च। साथ में हम इसमें डालेंगे एक कप पानी। तो पानी अभी हम सिर्फ एक कप डाल रहे हैं, जब हम पीसेंगे तो हमें कुछ पानी की ज़रूरत और पड़ेगी। तो मैं आपको पीसने के बाद बताती हूँ कि कितना पानी हमें चाहिए होगा। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे और अब हम इसका ढक्कन बंद करके इसको अच्छे से पीस लेते हैं। तो लीजिए, हमने इसको पीस लिया है। इसमें मुझे आधा कप पानी की ज़रूरत और पड़ी, टोटल मुझे डेढ़ कप पानी की ज़रूरत पड़ी। तो इसको हम अलग बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ इतना पतला आपको करना है, काफ़ी पतला हमने किया है, इसको आपको गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो मैं आपको स्पून से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, इसका बैटर कुछ इस तरह से रहेगा, एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का ये बैटर रहेगा। तो बस अब हमने यहाँ पर ली हैं कुछ सब्जियाँ, जैसे मैंने यहाँ पर लिया है बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, बारीक कटा हुआ टमाटर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आप यहाँ पर अपने मन मुताबिक सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं या जो आपको पसंद नहीं है आप उसको स्किप कर सकते हैं। तो सभी सब्जियों को हम डाल देते हैं। साथ में ही हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और सभी सब्जियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम किसी तरह के मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर आपको लगता है तो आप इसमें भुने हुए जीरे, काली मिर्च का पाउडर या फिर चाट मसाला ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए, हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट। तो यहाँ पर मैं आधा पैकेट इनो का यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पर आधा चम्मच बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाले सोडा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो आपको तभी डालना है जब आप इस nasta को बनाना स्टार्ट करें। डालने के बाद आधा घंटे के अंदर आपको इस nasta को बनाना होगा। तो यहाँ पर हमने एक नॉन स्टिक तवा रखा है और इसमें मैंने बिल्कुल भी ऑयल नहीं यूज़ किया है क्योंकि हम इसको बिना ऑयल के बनाने वाले हैं, इसलिए हमें यहाँ पर नॉन स्टिक तवा लेना होगा। और अब हम इस बैटर को फैला देंगे। तो आप कैसे भी इसको फैलाइए, कोई दिक्कत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आप गोल शेप ही रखें, जैसा भी आपको बन जाता है। और इसको हम ढक करके दो तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर नीचे की तरफ पकने देते हैं। और दो तीन मिनट हो चुके हैं तो अब हम स्पैचुला से इसकी साइड्स को अलग करेंगे और इसको अब हम एक बार पलट लेंगे। पलटने के बाद हम इसको दूसरी साइड भी बहुत अच्छे से सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कितना बढ़िया कलर आ गया है और बहुत ही अच्छे से ये सेक चुका है। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो ये जो nasta है इसे आप bread utpam भी बोल सकते हैं या फिर ब्रेड chilla भी कह सकते हैं। तो चलिए, मैंने फिर से बिल्कुल भी ऑयल नहीं लगाया है और उसी तवा में हम फिर से अपना बैटर डाल करके इसका उत्पम फैला लेते हैं। सेम प्रोसीजर में लिड को ढक देंगे दो तीन मिनट के लिए। दो तीन मिनट बाद इसको हम पलट लेंगे।
तो ये बहुत ही आसानी से निकल आते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि हमने ऑयल नहीं लगाया है तो ये निकलेंगे नहीं और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty भी लगते हैं। तो चलिए हमारा जो दूसरा उत्पम है वो भी बन करके तैयार हो गया है, तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको एक उत्पम जो है दिखा देती हूँ कि ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है और बहुत ही tasty ये बना है। इसको आप चीला भी बोल सकते हैं, एकदम जालीदार बना है। तो तैयार है हमारे दोनों ब्रेड के उत्पम। तो इस तरह से आप भी बनाइए इसको। आप हरी चटनी के साथ या टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट और नरम नरम होते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you.